तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका। चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आज का ये वीडियो है ये कंप्लीट देखिएगा। पिछले दो दिनों का हम लोग देखेंगे। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, हाल ही में चर्चित तुरेखा गुमरा झरना किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर ऑप्शन है तुरेखा झरना, ठीक है, तुरेखा गुमरा झरना। तो ये सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, कोंडागांव में है। याद रखिएगा दोस्तों, ये कोंडागांव में है। चलिए, तो याद रखना है तुरेखा गुमरा झरना ये कोंडागांव जिला में स्थित है। और दूसरी धार वाली यह झरना केशकाल ब्लॉक के ऊपर बेदी गांव में स्थित है, ध्यान दीजिएगा। और वही है अपनी प्राकृतिक सौंदर्यता के कारण दोस्तों चर्चा में है, ठीक है। तो याद रखना है तुरेखा गुमरा झरना ये कोंडागांव में है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है। देखिए, प्रदेश का पहला स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय का लोकार्पण कहाँ किया गया है? तो कहाँ किया गया है दोस्तों? यहाँ पर ऑप्शन है, सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है कांकेर। याद रखिएगा कांकेर। चलिए ध्यान दीजिएगा, तो याद रखना है कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा तेरह जुलाई मतलब कल है ना, उत्तर बस्तर कांकेर में प्रदेश का पहला स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय का लोकार्पण किया गया। और देखिए, इस वर्ष दस अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय स्थापित करने का जो है लक्ष्य रखा गया है। और वर्तमान में तीन सौ सतहत्तर स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल और तीन सौ पचास स्वामी आत्मानंद हिंदी माध्यम स्कूल संचालित है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए, हाल ही में महिला कोष योजना के तहत ऋण सुविधा बढ़ाकर कितने रुपए कर दिया गया है? तो कितने रुपए किया गया है? ऑप्शन है यहाँ पर, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है छः लाख रुपए। याद रखिएगा दोस्तों, छः लाख रुपए। चलिए, तो याद रखना है कि छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा महिला समूह को चार लाख के स्थान पर छः लाख रुपए का ऋण स्वीकृत करने का अनुमोदन कर दिया गया है। ध्यान दीजिएगा, चार लाख के स्थान पर छः लाख रुपए ऋण दिया जाएगा। और वहीं सक्षम योजना के तहत पात्रता के लिए महिलाओं की वार्षिक आय सीमा एक लाख रुपए से बढ़ाकर दो लाख रुपए करने की जो है घोषणा का अनुमोदन कर दिया गया है। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में ऋण योजना के तहत याद रखिएगा पच्चीस सौ समूह को इकतीस करोड़ रुपए और सक्षम योजना के तहत पाँच सौ पात्र महिलाओं को चार करोड़ रुपए के जो है ऋण वितरण की साख योजना का भी अनुमोदन किया गया। वहीं याद रखना है, देखिए ये सब है ना कहाँ है ना कब हुआ, तो यही है कि हाल ही में महिला एवं बाल विकास मंत्री है ना, याद रखना है, है ना, कौन है, तो अनिला भेड़िया, इनकी अध्यक्षता में छत्तीसगढ़ महिला कोष की बैठक संपन्न हुई है, ठीक है।
और वही है, याद रखना है कि छत्तीसगढ़ महिला कोष का गठन 2 फरवरी 2002 को किया गया और इसके अंतर्गत संचालित जो योजनाएं हैं, याद रखिएगा सक्षम योजना, स्वावलंबन योजना और ऋण योजना इसके अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ये है देखिए कॉमनवेल्थ वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में ज्ञानेश्वरी शर्मा ने कौन सा पदक जीता है? तो कौन सा पदक जीता है, यहाँ पर ऑप्शन है, देखेंगे। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए है स्वर्ण। याद रखिएगा दोस्तों स्वर्ण। चलिए तो याद रखना है कि छत्तीसगढ़ की ज्ञानेश्वरी यादव ने कॉमनवेल्थ वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में महिला उनचास किलोग्राम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है और उन्होंने स्नैच और क्लीन एवं जर्क दोनों वर्ग में है ना अपना सर्वश्रेष्ठ जो है प्रदर्शन किया। और इस चैंपियनशिप का जो आयोजन है 1 से 17 जुलाई 2023 है ना, वही ग्रेटर नोएडा दिल्ली एनसीआर उत्तर प्रदेश में हो रहा है। और इस चैंपियनशिप में 20 देशों के 250 वेट लिफ्टर शामिल हुए। याद रखना है कि ज्ञानेश्वरी यादव राजनांदगांव जिला की जो है रहने वाली है। और वहीं याद रखना है कि एग्जाम पॉइंट के देखिए राष्ट्रमंडल खेल 2022 है ना बर्मिंघम यूके में हुआ था। और अगला जो कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 है ना कहाँ होगा, तो विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में होगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए हरेली त्यौहार कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है, यहाँ पर ऑप्शन है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी है सावन अमावस्या। ध्यान दीजिएगा सावन अमावस्या। चलिए तो याद रखना है कि हरेली त्यौहार सावन अमावस्या को मनाया जाता है और वही है ये छत्तीसगढ़ का प्रथम त्यौहार है और ये कृषि आधारित त्यौहार है दोस्तों। इस दिन कृषि उपकरणों की जो है पूजा की जाती है, चीला रोटी भी बनता है इस दिन। और मान्यता है कि गांव में जो है सावन अमावस्या को काला जादू किया जाता है, ओके। और हरेली त्यौहार के दिन घर के दरवाज़ों पर दोस्तों नीम के पत्ते टांगते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, यह है देखिए हाल ही में हमर लक्ष्य अभियान कहाँ शुरू किया गया है? तो कहाँ शुरू किया गया है हमर लक्ष्य अभियान? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए है कांकेर। याद रखिएगा दोस्तों कांकेर। चलिए तो याद रखना है कि उत्तर बस्तर कांकेर में हमर लक्ष्य अभियान शुरू किया गया है और ज़िले में दोस्तों शिक्षा की जो है गुणवत्ता को बेहतर बनाने हमर लक्ष्य अभियान शुरू किया गया है, ठीक है। तो याद रखना है कांकेर जिला। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, यह है देखिए Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924 से 1977 नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो कौन है यहाँ पर ऑप्शन है, देखेंगे। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए है अभिषेक चौधरी। याद रखिएगा दोस्तों अभिषेक चौधरी। चलिए याद रखिएगा कि Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924 से 1977 इस पुस्तक के जो लेखक हैं अभिषेक चौधरी हैं, ध्यान दीजिएगा। और देखिएगा कि है ना, इसको देख लीजिए, ये भी रेत की समाधि इस पुस्तक के जो है, इस पुस्तक के लिए गीतांजलि श्री को 2022 में है ना इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ दिया गया था, ध्यान दीजिएगा। और 2023 इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ किसको मिला है? तो जॉर्जी गोस्पोडिनोव, ठीक है। तो याद रखना है ये सब। चलिए देखिए, किसने सुसाइड ड्रोन कॉमिकेज का विकास किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन है, देखेंगे। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है आईआईटी कानपुर। याद रखिएगा दोस्तों आईआईटी कानपुर। चलिए ध्यान दीजिएगा। तो याद रखना है कि सुसाइड ड्रोन जो है कॉमिकेज आईआईटी कानपुर द्वारा इसका जो है, है ना विकास किया गया है, विकसित किया गया है इसको। और यह 100 किलोमीटर तक के जो है लक्ष्य को नष्ट कर सकता है, ध्यान दीजिएगा। उसी तरह ये सुपर कंप्यूटर, याद रखना इसको भी देख लीजिए, आईआईटी गुवाहाटी द्वारा सुपर कंप्यूटर परम कामरूप विकसित किया गया है। आईआईटी रुड़की द्वारा सुपर कंप्यूटर परम गंगा विकसित किया गया है। और आईआईटी खड़गपुर द्वारा सुपर कंप्यूटर परम शक्ति विकसित किया गया है, ठीक है, याद रखना इसको। चलिए देखिए, जी ट्वेंटी अपराध और सुरक्षा सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? ऑप्शन है यहाँ पर, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है गुरुग्राम। याद रखना है इसका पुराना नाम गुड़गांव है, ठीक है। तो याद रखिएगा कि हाल ही में अपराध और सुरक्षा सम्मेलन का आयोजन 13 से 14 जुलाई गुरुग्राम हरियाणा में किया जा रहा है और इसका शुभारंभ गृह मंत्री अमित शाह द्वारा किया गया, ठीक है। देखिए, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो कहाँ किया गया है? ऑप्शन है यहाँ पर, सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है कुआलालंपुर। याद रखिएगा कुआलालंपुर। चलिए ध्यान दीजिएगा, तो वही है, याद रखना है कि औद्योगिक की सहयोग की सुविधा के लिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड क्षेत्रीय कार्यालय का जो है उद्घाटन मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में किया है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए ये है, देखिए देश का सबसे बड़ा सीए इंस्टीट्यूट किस जिले में बनाया जाएगा? तो किस जिले में बनाया जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन है, सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है रायपुर में। याद रखिएगा रायपुर में। चलिए तो याद रखना है कि देश का सबसे बड़ा सीए इंस्टीट्यूट रायपुर कमल विहार में बनाया जाएगा और वही है करीब 10 करोड़ रुपए की लागत से यह संस्थान स्थापित होगा, ठीक है। देखिए छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा लागू नवीन औद्योगिक नीति 2019 से 24 के तहत पिछले साढ़े चार वर्षों में कितने स्टार्टअप इकाइयाँ पंजीकृत हुई है? तो कितने स्टार्टअप इकाइयाँ पंजीकृत हुई है? ऑप्शन है यहाँ पर, सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है 838। याद रखिएगा 838 है ना, याद रखना है, डीपीआरसीजी से है ये। ठीक है, पीजीआई इंडेक्स 2021-22 में छत्तीसगढ़ कौन सी श्रेणी में है? तो कौन सी श्रेणी में है? ऑप्शन है यहाँ पर, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है आठवीं। याद रखिएगा आठवीं। देखिए दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेना रखने में भारत कौन से स्थान पर है? ऑप्शन है यहाँ पर। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है चौथे। याद रखिएगा चौथे। देखिए 75 दिवसीय बस्तर दशहरे का शुभारंभ पहाड़ यात्रा रस्म के साथ कब शुरू हो रहा है? ऑप्शन है यहाँ पर। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है 17 जुलाई। याद रखिएगा 17 जुलाई। देखिए बस्तर संभाग का पहला जिला चिकित्सालय किस जिले में है जहां वायरोलॉजी लैब की सुविधा प्रारंभ की गई है? ऑप्शन है यहाँ पर। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है दंतेवाड़ा। याद रखिएगा दंतेवाड़ा। चलिए ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है, इस प्रश्न का जवाब आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में। देखिए हाल ही में चर्चित मानिकपुर पोखरी जिसे इको पर्यटन के रूप में विकसित किया जाएगा, यह किस जिले में है? ऑप्शन है यहाँ पर। इसका जवाब दीजिएगा आप लोग, है ना, कमेंट्स बॉक्स में। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए, शुक्रिया। इसका PDF download कर सकते हो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से। वीडियो को दोस्तों अधिक से अधिक शेयर करिएगा अपने दोस्तों तक, और चैनल में ना हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।